क्या है Nirankari Sant samagam? आज के वीडियो में आप यही जानेंगे, तो आप इस वीडियो में जुड़े रहिए नरेश के साथ। Nirankari Sant samagam एक अद्भुत मिलन निरंकारी संतों का, निरंकारी संतों का एक अनोखा मेला, जहां दो चार नहीं, दस पांच नहीं, हजार दो हजार नहीं, बल्कि लाखों लाख, और एक प्रदेश से नहीं, एक देश से नहीं, दुनिया के कोने-कोने से आने वाले महात्मा जो स्वयं ही अनुशासित हैं। किसी को पता नहीं दूसरे का धर्म क्या है, किसी को पता नहीं किस जाति से है, ना रंग का मतलब है, कोई भेद नहीं, कोई भाव नहीं, केवल और केवल एक ही बात, सामने ब्रह्मज्ञानी है। और यहां इस मेले में कहीं कोई दंगा फसाद नहीं होता, कोई भी नहीं। इसलिए नहीं होता क्योंकि यहां किसी की कोई जाति नहीं होती, किसी का कोई धर्म नहीं होता, सबका एक ही मकसद होता है, सतगुरु के दर्शन करना। कोई किसी से यहां कड़े स्वर में नहीं बोलता, उसके मुख से कटु शब्द कोई निकलता ही नहीं है। यहां अनुशासन होता है, स्वतः अनुशासन, अलग से कोई पाबंदियां यहां पर लगी हुई नहीं होती। मैं जाता हूं, अपने आप ही अनुशासन में रहता हूं, क्योंकि वो समागम है मेरा अपना घर। ये, ये भी जब समागम में जाते हैं तो इनका घर है। सब जो वहां आते हैं ना देश दुनिया के कोने-कोने से, सबका वो घर है और अपने घर में प्रेम से रहते हैं। ये वो घर नहीं है जहां एक दूसरे के विचार टकराते हों। हाँ, कोई अलग जाति का हो सकता है, कोई अलग धर्म का हो सकता है, लेकिन धर्म और जाति के बारे में तो वहां कोई बात होती ही नहीं, कभी जिक्र ही नहीं आता। आप किस कास्ट से हैं, आप कौन से धर्म से हैं, पता ही नहीं चलता। मेरे नज़दीक सोने वाला जिसका बिस्तर मेरे बिल्कुल नज़दीक है, मैं पूछता ही नहीं हूं भैया आप किस जाति से हैं। ऐसा है Nirankari Sant samagam। इस लाखों लाख की भीड़ को कंट्रोल करने के लिए कोई प्रशासनिक व्यवस्था नहीं होती, यानी सरकार की तरफ से कोई विशेष पुलिस वहां पर नियुक्त नहीं की जाती कि हर पंडाल में आप पुलिस को लगा दो, बिल्कुल नहीं। सारे के सारे स्वयं अनुशासित होते हैं, जैसा कि पहले कहा। यहां पर किसी धर्म के जयकारे नहीं लगते, किसी धर्म की चर्चा नहीं होती, वहां पर केवल एक ही चर्चा होती है, इंसानियत वाले धर्म की, इंसानियत वाले, मानवता वाले धर्म की। सदगुरु यही सिखाते हैं। किसी से कोई चंदा नहीं मांगा जाता, कोई शराब की दुकान वहां पर नहीं लगती, किसी भी प्रकार का वहां पर कोई गलत काम नहीं होता, वहां पर केवल होता है प्रभु का गुणगान। हालांकि जैसा कि देश दुनिया के कोने-कोने में होता है, विशेष भाषा बोलने वालों की भाषाएं अलग होती हैं, विशेष क्षेत्र में रहने वालों के पहनावे अलग हो सकते हैं, तो आपको वहां कई तरह के पहनावे वाले संत महात्मा मिलेंगे। भाषाएं भी मैच नहीं करेंगी कई की, लेकिन बावजूद इसके सब प्रेम से दिखेंगे, किसी के भी माथे पर दूसरे के लिए कोई नफरत का भाव नहीं आपको दिखाई देगा, वहां केवल दिखाई देगा प्रेम। रास्ते में जब जाएंगे ना और कोई ऐसा मिल जाए जिसे पहले कहीं देखा हो, तो दूर से ही हाथ जोड़कर कहेंगे, भाई साहब जी धन निरंकार, बहन जी धन निरंकार। यूं तो वहां अधिकांश एक दूसरे के परिचित नहीं होते, लेकिन सब ब्रह्मज्ञानी होते हैं, इसलिए सबका सबसे प्रेम का नाता होता है, सबका सबसे भाई और बहन का नाता होता है। ऐसा होता है Nirankari Sant samagam। वहां लंबी लंबी लाइनें लगी होती हैं, पंक्तियां कतार लगी होती हैं, चाहे लंगर में लाइन हो, प्रदर्शनी में लाइन हो, या टॉयलेट में लाइन हो, या फिर सतगुरु को नमस्कार करने वाली लाइन हो। ये जो सतगुरु को नमस्कार करने वाली लाइन होती है ना, ये तो सबसे लंबी होती है। सबसे पीछे लगा हुआ महात्मा सतगुरु के सामने तक पहुंचने में कभी-कभी उसे कई घंटे लग जाते हैं, दो चार पाँच घंटे तक भी लग जाते हैं, और वहां पर खड़ा हुआ वो महात्मा थकता नहीं है, कभी भी लाइन काट कर आगे निकलने की कोशिश नहीं करता। वहां पे सब कुछ प्रेम के साथ में होता है, सब कुछ सौहार्द के साथ में होता है, सब कुछ अनुशासन में होता है। उन लाइनों को कंट्रोल करने वाली पुलिस वहां कोई नहीं होती। कहीं-कहीं सेवा दल जरूर खड़ा होता है, और सेवा दल का सबसे बड़ा हथियार होता है ये हाथ जोड़ करके विनती, भाई साहब जी लाइन में लगे रहिए, भाई साहब जी कृपा करो। बस इसी तरह से प्रेम के साथ में वहां पर कहा जाता है। अपना अनुशासन वहां हर कोई स्वयं ही बना करके रखता है, और लाइन में लगा हुआ कोई भी महात्मा या कोई भी भाई बहन आगे पीछे खड़े हैं ना, तो उन्हें पता ही नहीं होता कि सामने वाला किस जाति का है, मुझसे पीछे वाला किस जाति का है, किस धर्म का है, उसका नाम क्या है, नाम तक भी पता नहीं होता, लेकिन फिर भी बड़े प्रेम के साथ वहां पर एक दूसरे से बातचीत करते रहते हैं, आगे चलते रहते हैं। धीरे धीरे कभी-कभी तो एक स्थान पर खड़े खड़े आधा आधा घंटा हो जाता है और लाइन के चलने का इंतजार देखते रहते हैं। परंतु लाइन जब चलती है तो फिर वही प्रेम, और बीच-बीच में बोलते हैं सतगुरु का जयकारा। कोई ऊंच नीच की दीवार नहीं, कोई रंग भेद की दीवार नहीं, कोई बलवान और कमजोर की दीवार नहीं। दीवार रहित, दीवार रहित संसार यदि कहीं देखने के लिए मिलता है तो वो मिलता है Nirankari Sant samagam में। हर समय इंटरनेट कनेक्शन उपलब्ध रहता है, सबके मोबाइल चलते रहते हैं, मोबाइल चार्जिंग की व्यवस्था भी होती है, और इसलिए चलते रहते हैं क्योंकि कोई संभावना ही नहीं होती कि कोई दंगा होगा, कोई उपद्रव होगा, कोई राड़ होगी, कोई संभावना ही नहीं होती। सब एक दूसरे से प्रेम के साथ वहां पर रहते हैं, एक दूसरे के साथ प्रेम का वहां पर माहौल बनाते हैं। वो लाइन आपने सुनी है ना कि जिधर देखता हूं उधर तू ही तू है, कि हर शय में जलवा तेरा हूबहू है। यद्यपि यह लाइन संसार में कही गई है एक ब्रह्मज्ञानी के लिए, कि ब्रह्मज्ञानी के लिए संसार में मिट्टी में, कीड़े में, मकोड़े में, कुत्ते में, बिल्ली में, पेड़ों में, पौधों में, सब में जीव जंतु में, हर किसी में वो एक ही परमात्मा का दीदार करता है। परंतु वास्तव में सारा संसार ऐसा नहीं कर पाता, लेकिन जो उस Nirankari Sant samagam में पहुंचता है वो देखता है नजर बदल गई, हर शय में जलवा तेरा हू बहू है, वहां पर दिखाई देता है हर शय में जलवा परमात्मा का हू बहू। तो प्यारे भाइयों बहनों, स्वर्ग तो सज चुका है और स्वर्गाधिपति इंतजार कर रहे हैं देवताओं के स्वर्ग में पहुंचने का। पहुंचो, दर्शन करो अपने स्वर्गाधिपति मालिक के, अपने सतगुरु के दर्शन करो। वहां नफरत, निंदा, घृणा कुछ भी नहीं है, वहां प्रेम है, सौहार्द है, अपनापन है, ममता है, दया है, और ये सारे के सारे ईश्वरीय गुण वहां मौजूद हैं। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन निरंकार।